Hello and welcome to Sports Fact, मैं हूं श्रद्धा पांडे। देखिए, धोनी का एक चेला अपनी हरकतों की वजह से आज बहुत ज़्यादा चर्चा में बना हुआ है। सोशल मीडिया पर धोनी के इस चेले की जो है बहुत ही ज़्यादा चर्चा हो रही है, काफ़ी ज़्यादा चर्चा भी नहीं, आलोचना हो रही है काफ़ी ज़्यादा इस धोनी के चेले की। आ, नमस्कार, मैं हूं श्रद्धा पांडे और आप देख रहे हैं Sports Fact का यूट्यूब चैनल। देखिए, हम क्यों ये चीज़ बोल रहे हैं कि भाई धोनी के चेले की चर्चा हो रही है, आ, ऐसा कौन चेला है धोनी का, तो आपको बता देते हैं, वो चेले का नाम है n jagadeesan. जी हाँ, n jagadeesan जो कि Chennai Super Kings का बहुत ही अहम हिस्सा रहे हैं, Chennai Super Kings का अहम हिस्सा हैं और Chennai Super Kings की तरफ से खेलते हुए हमें नजर आते हैं n jagadeesan. धोनी के नेतृत्व में यानी धोनी की गाइडेंस में हमने n jagadeesan को बड़े-बड़े चौके छक्के मारते हुए देखा है और अपनी टीम के लिए यानी Chennai Super Kings के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हुए हमें नजर आते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि इन्होंने ऐसा क्या कुछ करा है। देखिए, आप जानते हैं कि tnpl यानी Tamil Nadu Premier League शुरू हो चुकी है और Tamil Nadu Premier League का पहला ही मैच जो है काफ़ी ज़्यादा रोमांचक था, काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव से भरा था और ये पहला मैच जो है अपने सुपर ओवर तक पहुंच गया था। जी हाँ, सुपर ओवर तक पहुंचने के बाद इस मैच में जो है निष्कर्ष निकला, तो यानी सुपर ओवर तक पहुंचा था, काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट थी फैंस को इस मैच को लेके क्योंकि आगाज़ हो चुका है, पहला मैच ही था ये। उसमें जो है बाबा इंद्रजीत ने एक ऐसी हरकत कर दी जिसमें उनकी आलोचना है, जिसको लेकर उनकी आलोचना है पूरे सोशल मीडिया पर हो रही है और I am sure अगर धोनी, धोनी को यह पता चला होगा तो धोनी भी काफ़ी उनकी आलोचना कर रहे होंगे क्योंकि उन्होंने जो है मर्यादा का उल्लंघन करते हुए हमें वो नजर आए, उन्होंने मर्यादा का उल्लंघन कहीं ना कहीं करा है और क्रिकेट को भी डिसरिस्पेक्ट करा है। तो चलिए, क्या है वो पूरा वाकया बताते हैं आपको इस वीडियो में। देखिए, बात करें पहले मैच की, तो पहले मैच में जब देखिए जब बाबा Aparajith जो है बॉल डालने के लिए आए तो नॉन स्ट्राइक पर खड़े थे n jagadeesan. जैसे ही बॉलर ने यानी बाबा Aparajith ने बॉल डाली, उससे पहले ही बाबा Aparajith ने जब बॉल डाली उससे पहले ही n jagadeesan क्रीज से थोड़ा सा आगे आ गए थे। उसी दौरान जो है बाबा Aparajith ने उनको आउट कर दिया था, यानी उनको बॉल जो है स्टंप पर लगा दी थी, जिसको हम मानकडिंग के नाम से भी जानते हैं। जी हाँ, उनको मानकडिंग कर दिया था बाबा Aparajith ने, n jagadeesan को जो है उसी समय मानकडिंग कर दिया था, जो कि बहुत, बहुत ही ज़्यादा यूजुअल चीज़ है, मतलब इसमें कोई गुस्सा होने वाली वाली बात नहीं है क्योंकि इससे पहले भी आपने देखा होगा कि काफ़ी खिलाड़ी जो है मानकडिंग का शिकार हुए हैं, लेकिन ये जो हार थी, ये जो आउट होना था, वो n jagadeesan को बिल्कुल भी नहीं पचा। और जब वो डगआउट की तरफ जा रहे थे तो उन्होंने अपनी middle finger का इस्तेमाल किया, यानी भद्दे इशारे करते हुए हमें n jagadeesan नजर आए। और बस एक बार नहीं, जब वो डगआउट की तरफ जा रहे थे तो काफ़ी बार उन्होंने जो है भद्दे इशारे करे, जो कि डिसरिस्पेक्ट थी ना केवल tnpl पूरी लीग की डिसरिस्पेक्ट थी और बल्कि जो है क्रिकेट जगत की भी काफ़ी ज़्यादा डिसरिस्पेक्ट थी। तो इसीलिए उन्होंने काफ़ी जो इशारे, भद्दे इशारे करते हुए वो डगआउट की तरफ चले गए थे। आ, उसकी वजह से जो है सोशल मीडिया पे वो काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हो रहे हैं। और ऐसी कुछ वाकया हमने देखा था आ, 2019 में। देखिए 2019 में जॉस बटलर यानी जॉस द बॉस को भी आर अश्विन, रविचंद्रन अश्विन ने जो है मानकडिंग कर दिया था। तो जब जॉस बटलर जैसे इतने बड़े खिलाड़ी जो है मानकडिंग का शिकार होकर भी शांत रह सकते हैं, तो क्या n jagadeesan शांत नहीं रह सकते थे? बड़ा सवाल यही बन रहा है। ट्रोलर्स भी ज़्यादातर यही पूछ रहे हैं कि भाई एक मामूली सी हार तो थी, मानकडिंग का शिकार जिस तरीके से बटलर हो सकते हैं, इतने बड़े खिलाड़ी आप भी हो सकते हैं। और मानकडिंग को अब जो है वैल्यू दे दी गई है, यानी मानकडिंग एक ऑफिशियल रूल है अब क्रिकेट का, इसको मान्यता मिल चुकी है, इस रूल को जो है मान्यता मिल चुकी है। तो इसीलिए काफ़ी भद्दा जेस्चर था जिस तरीके से n jagadeesan ने ये शो करा है और क्रिकेट जगत की बहुत बड़ी डिसरिस्पेक्ट करते हुए हमें नजर आए n jagadeesan. कमेंट्स के जरिए आप भी हमें ज़रूर बताएं कि n jagadeesan का ये जेस्चर, ये भद्दा इशारे करना और डिसरिस्पेक्ट करना, क्रिकेट जगत को डिसरिस्पेक्ट करना, ये आपको क्या लगा और इसके बारे में आपकी क्या राय है। और एक और सवाल कि मानकडिंग को आप जो है किस तरीके से देखते हैं, यानी मानकडिंग जैसे रूल को आप किस तरीके से देखते हैं। साथ ही साथ अगर ये वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और Sports Fact चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।